नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का super coaching IAS by testbook में। तो दोस्तों, apple ने twitter को थ्रेटन किया है कि वो उसे ऐप स्टोर से निकाल देगा और इसके लिए कोई कारण भी नहीं बताया गया है, ऐसा elon musk का दावा है। तो यहां पर सवाल उठता है, आखिरकार elon musk और apple में वो क्या फ्यूड क्या है, किस बात पे दोनों में इतना ज्यादा रशाकसी चल रही है, तो वो आज की क्लास में हम जानेंगे। साथ ही साथ आपको बता देता हूं, elon musk ने कह दिया है, बातों बातों में ही सीरीज ऑफ ट्वीट्स किया है जिसके द्वारा उन्होंने कहा है कि ये जंग की घोषणा हो चुकी है और जरूरत पड़ने पर हम फोन भी बना देंगे। फोन बनाना हमारे लिए कोई बड़ी बात नहीं है। ऑलरेडी अगर आप tesla की बात करें तो वो सैटेलाइट बेस्ड कनेक्टिविटी प्रोवाइड कर रहे हैं, तो सैटेलाइट फोन्स देंगे, यानी नेक्स्ट जनरेशन ऑफ फोन्स अगर कोई ऑफर कर सकता है, किसी कंपनी के पास वो इंफ्रास्ट्रक्चर है, तो वो सिर्फ और सिर्फ elon musk के स्पेस एक्स के पास है। तो tesla phone काफी टाइम से इसकी बात भी हो रही थी, tesla पाई फोन या पिलॉन या टिलॉन फोन, अलग-अलग नाम से जाना जा रहा है। तो वो जो पाई फोन आएगा वो क्या होगा उसके बारे में भी जानते हैं, क्या elon musk ने खुद कहा है अपने ट्वीट्स के द्वारा। तो आप देख सकते हैं न्यूज में elon musk ने क्लेम किया है कि apple थ्रेटन कर रहा है कि twitter को रिमूव कर देगा apple ऐप स्टोर से, और इसके लिए कोई कारण भी वो नहीं बता रहा है। लेकिन कारण तो सब जानते ही हैं। कारण क्या है दोस्तों, जो सजेशंस हैं इस वक्त कहीं भी फर्मली apple ने तो कुछ कहा नहीं है, लेकिन जो कारण सबको लग रहा है वो क्या है कि twitter जब से elon musk ने टेक ओवर किया है तब से कंटेंट मॉडरेशन पॉलिसीज में उनमें चेंज आई है और इस वजह से कई अकाउंट्स जो कि प्रीवियसली बैंड थे उनको रीइंस्टेट किया गया है, जैसे डोनाल्ड ट्रंप का अकाउंट। तो उसके बाद से कहीं ना कहीं apple का कहना है कि जो कंटेंट मॉडरेशन पॉलिसी है वो apple की पॉलिसी से सिंक में नहीं है और इस प्रकार के किसी भी हरकत करने पर उनको ऐप स्टोर से निकाल दिया जाएगा। तो अगर कंपनी twitter को ब्लॉक कर देती है, apple अगर twitter को ऐप स्टोर से ब्लॉक कर देती है, तो इसका इंपैक्ट बहुत भयानक हो सकता है। आप सोच सकते हैं अगर ऐप स्टोर का एक्सेस बंद हो गया, वही तो गेटवे है, तो नए यूजर्स कैसे twitter का ऐप डाउनलोड करेंगे, पुराने यूजर्स कैसे अपडेट डाउनलोड करेंगे। तो कहीं ना कहीं twitter का एक मेजर चंक ऑफ यूजर खत्म हो जाएगा अगर apple ने ऐसा कदम उठाया। तो अब सवाल उठता है आखिरकार apple और elon musk का इशू क्या है। दोस्तों इशू बहुत गहरा है, आप देख सकते हैं जो आप आज के टाइम में इनके बीच में रशाकसी देख रहे हैं वो बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। apple ने पब्लिकली, elon musk कह रहे हैं कि apple ने थ्रेटन किया है एंड apple ने twitter पर जो एडवर्टाइजिंग है वो बंद कर दी है एंड apple सेंसरशिप एक्शंस करता है। elon musk ने पोल करवाया है कि क्या apple को बताना चाहिए कि वो उसकी सेंसरशिप पॉलिसीज से कैसे लोगों पर इंपैक्ट होता है, यानी कि बातें काफी अगर आप देखें तो खटास भरी हो चुकी है। तो एडवर्टाइजर्स सबसे पहले तो अगर आप देखें जब से elon musk ने twitter को टेक ओवर किया है तो कई एडवर्टाइजर्स अपना एडवर्टाइजिंग बजट twitter से कम करते जा रहे हैं। कई कॉम्पिटिटर्स भी हैं, अगर आप देखें tesla मोटर्स के जैसे जीएम, उन्होंने भी कहा है कि हम एडवर्टाइजिंग नहीं करेंगे, और अन्य भी कई कंपनी ऐसी हैं। लेकिन यहाँ पे आपको कहना चाहूंगा, elon musk अगर सबसे ज़्यादा किसी पर रिलाई कर रही थी तो twitter उन्होंने इतने काफ़ी अच्छे खासे पैसे अदा करके उन्होंने खरीदा है, तो उसके बाद अगर आप देखें उसको प्रॉफिटेबल होना बहुत ज़रूरी है। पर यहाँ पर इस वक्त अगर आप देखें जब से एडवर्टाइजर्स ने बॉयकॉट किया है twitter को एक तरीके से, तब से अगर आप देखें तो twitter per day four, four million dollar lose कर रही है। एंड अगर हम apple की बात करें ना तो twitter में टॉप एडवर्टाइजर थी, करीबन करीब सालाना एडवर्टाइजिंग बजट twitter पे apple का हंड्रेड मिलियन डॉलर्स का हुआ करता था। कारण क्या है कि apple फेसबुक में कहीं ना कहीं अपनी एडवर्टाइजिंग नहीं करती थी, क्योंकि apple एंड फेसबुक की भी कुछ ऐसी ही रसाकशी चल रही है, तो फेसबुक में एडवर्टाइजिंग नहीं करती थी, बस twitter पे करती थी। और twitter का फोर परसेंट रेवेन्यू apple के ही एडवर्टाइजिंग से आया करता था। अब वो बंद हो गया है, तो apple के एडवर्टाइजिंग बैन से कहीं ना कहीं twitter को बहुत ज्यादा नुकसान होगा। इसके सिवा elon musk आपको मालूम है वो चाहते हैं कि जो twitter है उसे एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू से डीकपल किया जाया जा सके, एडवर्टाइजिंग पर वो रिलाई ना करे, ऐसा वो चाहते हैं twitter. और इसके लिए वो लेकर के क्या आए आपको मालूम होगा, आठ डॉलर में ब्लू टिक मिलेगा, कुछ ऐसी उनकी पॉलिसी है। लेकिन यहाँ पे होता क्या है ना, जब भी कोई ऐप परचेज करता है, अगर apple ऐप स्टोर से ऐप परचेज करता है तो Apple app store thirty percent commission charge करती है, जिसको elon musk ने अपने ट्वीट में कहा है, do you know Apple puts a secret thirty percent tax on everything you buy through the app store. तो यानी कि अगर आपको ब्लू टिक खरीदना है तो कहीं ना कहीं आपको अगर आठ डॉलर में आप ब्लू टिक खरीद रहे हैं तो apple को बिना कुछ किए टू पॉइंट फोर डॉलर्स मिल जाएंगे। कुछ वैसे ही नेटफ्लिक्स वगैरह के लिए भी होता है, अगर आप नेटफ्लिक्स सब्सक्रिप्शन ऐप स्टोर से लेते हैं तो कुछ ना कुछ उसका परसेंट apple के पास जाता है, यूजुअली थर्टी परसेंट है, लेकिन नेटफ्लिक्स के लिए क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोग हर महीने लेते हैं तो कुछ उनमें डील हुई है जिससे ये नंबर थोड़ा कम किया गया है। तो मस्क ने इसी थर्टी परसेंट को कहा है ये सीक्रेट टैक्स है और इसके लिए ये टूथ एंड नेल लड़ने वाले हैं। तो आज का फ्रेज ऑफ द डे है tooth and nail. Tooth and nail लड़ना क्या होता है आपको मैं थोड़ा सा डिटूर करके बता देता हूँ। टूथ एंड नेल क्या होता है, जैसे जानवर अगर लड़ते हैं उनके पास औजार तो नहीं होता, अगर जानवर को मरते दम तक लड़ना है तो कैसे लड़ेगा, टूथ से काटता है या नेल से नोचता है, तो वहीं से आया है ये, कहीं ना कहीं आप देखें तो ये फ्रेज मुहावरा टूथ एंड नेल। तो मस्क ने भी कहा है कि सीक्रेट टैक्स के खिलाफ वो टूथ एंड नेल लड़ेंगे। तो elon musk ने सीरीज ऑफ ट्वीट्स किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि apple ने एडवर्टाइजिंग स्टॉप कर दिया है, apple थर्टी परसेंट सीक्रेट टैक्स लगाता है। वैसे ही उन्होंने कहा है कि apple ऐप स्टोर को अगर बैन कर देगा तो कहीं ना कहीं ये जंग के तरफ मूव होगा। तो अब elon musk कैसे रिस्पॉन्ड कर सकते हैं? दोस्तों सबसे पहले तो elon musk लॉबी करने वाले हैं। ऑलरेडी उन्होंने डोनाल्ड, डोनाल्ड ट्रंप का twitter अकाउंट रीइंस्टेट किया है, तो रिपब्लिकन काफी ज्यादा सपोर्ट करने वाले हैं elon musk को। तो मस्क लॉबी करने वाले हैं ओपन ऐप मार्केट्स एक्ट के लिए। ये एक बिल है जो कि आने वाला है यूएस में, तो इसके लिए वो लॉबी करेंगे। तो इस बिल के तहत होगा यूं कि जो थर्टी परसेंट चार्ज है ना, जो apple ऐप स्टोर लगाता है या गूगल प्ले स्टोर भी कुछ इसी प्रकार का चार्जेस लगाता है, उस चार्जेस को रेगुलेट किया जाएगा। तो डेवलपर्स को ज़्यादा कंट्रोल होगा अपने ऐप्स के ऊपर और जो कमीशन देना पड़ता है वो कमीशन कम होगा। दोस्तों apple के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हो सकता है क्योंकि apple के लिए सालाना 22 बिलियन डॉलर का रेवेन्यू कलेक्शन इस ऐप पेमेंट सिस्टम के थ्रू ही होता है। तो इसको अगर रेगुलेट कर दिया गया ना तो apple के लिए बहुत नुकसानदायक होगा। वैसे ही एपिक, शायद आप लोगों ने फोर्टनाइट वीडियो गेम के बारे में सुना होगा, तो उसके मेकर्स हैं एपिक। तो एपिक ने ऑलरेडी apple को सू किया था कि उनकी जो ये बिहेवियर है this is anti competitive behaviour. हालांकि वो अभी भी पेंडिंग है, अभी अपीलेट्स चल रहा है, अपील पे गया हुआ है और वो पेंडिंग है। तो यहाँ पे आपको कहना चाहूंगा apple ने भी फाइट बैक किया था एंड एपिक के ऐप को, फोर्टनाइट को ऐप स्टोर से भी उन्होंने निकाल दिया था, तो काफी नुकसान हुआ। तो कहीं ना कहीं एक प्रकार से अपने डोमिनेंट पोजीशन को apple एंड गूगल अब्यूज कर रहे हैं, इसमें कोई दो मत नहीं है। इसके सिवा elon musk ने एक ट्वीट भी किया है, तो इन्होंने उनसे एक सवाल पूछा गया कि क्या apple आईफोन बनाता है, क्या वैसे ही elon musk को कहा गया आप तो रॉकेट बनाते हैं जो मार्स तक जा सकती है, तो क्या आप एक सिली सा लिटिल स्मार्टफोन नहीं बना सकते? तो elon musk ने इसी पर जवाब दिया कि मैं उम्मीद करता हूं मुझे ये दिन देखना ना पड़े, लेकिन जरूरत पड़ी तो I if I have no choice मैं एक ऑल्टरनेट फोन भी बना दूंगा। पहले भी elon musk ने कहा, elon musk ने तो नहीं कहा, लेकिन मार्केट में ऐसी आवाज़ हुई थी कि tesla अपना एक फ़ोन लॉन्च करने वाला है। कारण क्या है कि tesla का कहीं ना कहीं आप देखें तो elon musk का स्पेस एक्स का already satellite internet based connectivity provide कर रहा है, तो सैटेलाइट कम्युनिकेशन का इंफ्रास्ट्रक्चर इनके पास ऑलरेडी मौजूद है। टी मोबाइल के साथ इनकी एक डील भी हो रखी है, तो कोई बड़ी बात नहीं है। elon musk के पास चीज़ें एट प्लेस हैं, वो जिस दिन चाहें उस दिन अपना फ़ोन भी ला सकते हैं। जाहिर सी बात है दिक्कत होगी कितने लोग रेडिली मूव करेंगे उनके फ़ोन पर, क्योंकि एक इकोसिस्टम है, वो पूरा का पूरा इकोसिस्टम बनाना पड़ेगा, कई ऐप्स लाने पड़ेंगे, तो क्या ऐप डेवलपर्स उस इकोसिस्टम की तरफ मूव करेंगे, तो वो भी काफ़ी सारी बातें होंगी। इसके सिवा elon musk की बाकी गाड़ियां हैं, tesla की कार्स वगैरह हैं, elon musk की tesla की कार्स वगैरह हैं, उनमें कीलेस एंट्री ब्लूटूथ बेस्ड होता है यूजिंग आईफोन वगैरह, तो वो पूरा का पूरा इकोसिस्टम क्रैश हो सकता है। तो elon musk के लिए इतना आसान नहीं होगा स्मार्टफोन मार्केट में कूदना, लेकिन जरूरत पड़ने पे उन्होंने कहा है कि वो भी कर देंगे। तो जो भी है दोस्तों, इस वक्त काफी दिलचस्प होने वाला है कैसे elon musk और कहीं ना कहीं apple के बीच में ये जो रक्षा रस्साकसी चल रही है वो देखने लायक होने वाला है। दोस्तों आज की क्लास पसंद आई होगी तो लाइक जरूर कीजिएगा। टेलीग्राम चैनल है जहां पर आप जुड़ सकते हैं, जहां से आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसके सिवा आज आखिरी दिन है अंतिम अवसर सेल का, जो सब्सक्रिप्शन आपको करीबन पैंतालीस हजार में मिलती है आफ्टर डिस्काउंट एंड एवरीथिंग, आपको आज बस आज भर मिलेगी बाईस हजार चार सौ निन्यानवे रुपए में।
तब है जब आप coupon code KINJAL यूज कर रहे हैं, जिससे आपको मिलता है मैक्सिमम डिस्काउंट। तो मेक श्योर आप K I N J A L coupon code जरूर लगाएं। और अगर आप लकी हुए सब्सक्रिप्शन लेने पे हर एक घंटे में एक मोबाइल फोन भी दे रहे हैं, तो आपको मोबाइल फोन भी मिल सकता है। और इस सब्सक्रिप्शन में आपको जीएस कोर्स मिलेंगे, ऑप्शनल कोर्स मिलेंगे, सब्जेक्ट कोर्स मिलेंगे, सीसैट मिलेगा, प्रैक्टिस क्वेश्चन मिलेगा, स्टडी नोट्स मिलेगा, मॉक टेस्ट मिलेगा, डेली लाइव क्लासेस मिलेंगी। तो आप निश्चिंत होकर सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। सुपर टीचर्स के द्वारा कोर्सेज भी मिलेंगे। तो यही आपको याद रखना है, आज आखिरी दिन है, मेक श्योर इस दिन को अपने हाथ से जाने ना दें।